परम सनमानियो गुरू रूप गुरू खालसा सा संगत जी वाह गुरू जी का खालसा वाह गुरू जी की फते प्यारी सा संगत जी आज आपां चोवी अवतारां विचों पंद्रमें अवतार और हंत देवदी कथा सर्वन करांगे सा संगत जी एहे कथा शिरी दसम गरंथ विच दसमें पाशा द्वारा अंकित कीती गई है गुरु जी उस अकाल पुर्खन याद कर दे हुए फर्मा रहे हन एक उवंकार सत्गुर परसाद शिरी वाहिगुरु जी की फतह शिरी पगोती जी सहाए चोवी अवतार शिरी मुखवाक पाशाही दसमी अकाल उस्तत चौपई अथ चौबिस उचरों अवतारा जेह बिद तिन का लखा अखारा सुनेओ संत सभै चितलाई बर्नत स्याम जथा मत भाई सचे पाशाह तानतानी शिरी गुरु गोविन सिंग साहब जी महराज फर्मा रहे हन के होण मैं चोवी अवतारा दी कथा सुना रहा हां जिमें मैं ओना दी जीवन लीला नू समझेया है सोहे सारे संत जनों तुसी मन लाके सुनौ कवी स्याम उसे तरह वर्नन कर रहा है जैस प्रकार उस दी अकल विच आया है सा संगजी कलगी तर पाशाह आपने पास बबंजा कवी राख़ दे सन बबंजा कवियां दे नाम महान कोश दे करताने देके तेरवा कवी सियाम दे उनजमा कवी राम केहा है ज्यानी बीबेका सिंग जी केंदे हन के सियाम दे राम गुरु जिदे अपने ही उपनाम रखे होई सन जिस तरह के कवी अपने नादे नाड कोई तखलुस रख लेंदा है एसे तरह दश्मेश पाशा जीदा राम जा स्याम पादिशाप सी इसनो महान कोश्दे करता ने भी लिख्या है ते होर कई विद्वाना देवी एही विचार हन जदों परजानों दुख देन वाले वद जांदे हन ता निरंकार मनुख दे स्रीर विच आप अवतार बन के इस संसार विच ओधा है सब संसार दे तमाशे नू काल देखदा है अखीर सब दा नास काल ही करदा है सब दा पसारा काल करदा है आंतनू काल ही ओनानू खपोन वड़ा है ओहो परमात्मा अपने विच्चों कई परकार्दे रूप पैदा करदा है फिर अपने विच्ची लीन पाव अपेद कर लेंदा है इना अवतारां विच्चों दस अवतार ही स्रेश्ठ हन जीना विच्च साड़ा ब्रम रम रहा है होर चोदा अवतार होए हन गुरू जी फरमा रहे हन के मैं ओना दप प्रसंग सुनोंदा हां जो कुछ ओना ने इस संसार विच्चा के खेड तमाशा कीता है काल अपने नानू छुपा के सब कुछ आप करदा है निकी बदी होरना दे सिर्थे देदन दा है जगत विच आप निरालम ते निरले परेंदा है जदो कोई पुर्ष इस पेदनू जान लेंदा है फिर हो ग्यानी बन जानदा है आप ही प्रमात्मा काल नू रचदा है ते आप ही मारदा है पर होरना दे सिर्थ दोश दे के नाश करोंदा है आप हर एक गलतों निरले परेंदा है किसे ने भी इस पेदनू पाया नहीं है उस दाना ब्यंत एसे करके कहा जानदा है जेडे चोवी अवतार जगत विच खाये हन ओनाने रता पर भी हे प्रभू तेरे आंतनू नी पाया शेरी गुरु ग्रण साहब जी वेचवी लिख्या है ब्रह्मा विसन महा देओ त्रैगुण पुले हो मैं मोवदाया हे पाई गुरु दी सर्ण पैनतों बिणा ब्रह्मा विष्णू शिवजी वर्गे वड़े वड़े देवतेवी माया दे तेन गुणा दे कारण सही जीवन रातों खुझदे रहे ओना दे अंदर हों में वद्धी रही ते माया दा मो वद्धा रहा ओ प्रमातमा दा आंतना पा सके सो जो चोवी अवतार जगत विच कहाए हन उनाने रतावी हे प्रभू तेनू नी पाया सारे जगनू तुसा परम विच पुलाया होया है तो अड़ा नाम इस करके बेंत केहा जन्दा है प्रमातमा दीनना दुखियानू देखके देयालता दुखोंदे हन एसे करके ओनानू दीन बंदू गेंदे हन अकाल पुरुख संतां दी सहता कर दे हन इस करके संत परमातमा दी अवतारां विच गिंडती कर दे हन लगन सगन ते रहत निरालम है यह कथा जगत मैं मालम जंतर मंतर तंतर नार जहाया पेख करत किन हू नह पाया प्रमातमा लगन ते सगन पाव निरलेप रेंदा है, सारे जगत नू इस गल्दा पता है, जंतर मंतर तंतर नाल हो खुश नी हुंदा, पेख करनवालें विचों किसे ने भी तेनू पाया नी है, ए सारा जगत आपने अपने स्वार्थ वेच उल्जय होया है, ति किसे ने पार ब्रह्मनू पशाणया जेड़े उस परमात्मा दे प्रेंवेच राच गए हन, ओ सारे लोक लाज छट के नच रहे हन, एक आद पुरुखनू जीना ने पशाणल्या है, दवैत पावनू, ओना ने अपने माने वेच नहीं लेंदा, जेड़े जेड़े दवैत पावेच लगे होये हन, ओ सारे वाह वाहे गुरु दे मिलापतों, बचे होये हन, अर्थात प्रभूतों, दूर हन, जीना ने एक अकाल पुरुखनू थोड़ा मत्र भी पछाणल्या है, ओना नहीं परम ततनू जानया है, ज्यादा तर लोग इस संसार विच पिखी हन, जो अपने पखंड नाड इस संसार नू लोट रहे हन, मनोख अपने पेट वास्ते पखंड करके दखोंदा है, क्योंकि पखंड कीते तो बिणा, तान नहीं मिलता, जीना पुर्षा ने एक वाहे गुरु नू ते आया है, ओना ने किसे नू भी पखंड करके नहीं दखाया, ते पखंड करतो बिणा, माया हाथ वि जीना है, ओहो किसे नू पखंड करके नहीं दखोंदे, ओपना सिर्द देदे हन, पर अपना सिर्द नहीं दे, ते अपनी दे नू तोच करके जान दे हन, ओस परमात्मा नहीं, बली दैत, ते कमजोर देवते, पैदा किते होई हन, उच्चे निमे बणा के, वाख वाख परमात्मा ने अलग अलग देहां तार के इस संसार विच अवतार दे नाम नाड परगठ होए हन जो एक परम रूप करके कहों दे हन ते आतनू सारे अवतार उस दे विच ही मिल जान दे हन परमात्मा सब नू वक्ष वक्ष पैदा करदा है ते वक्षो वक्ष करके उननु नास करदा है आपने उते उसने किसे दाभी दोश नहीं लिया दूज्यादे से रुते बुर्याई दे देंदा है सो सा संगजी एसे लड़ी विच पंद्रमे अवतार अरहंत देवदा जिकर करदे हन जदो जदो देंद पसारा करदे हन ओदो ओदो विश्णू जी एन अदा नास करदे हन एक वारी सारे देंद इकठे हो गए ते सारे देंद गुरु शुकरा चारे दे मंदर विच चले गए सारा ने मिलके विचार किती के हमेशा ही देवते देंताना नास करदे हन इसलिए कोई अजेही चाल करिये जिस करके साड़ी गल बन जाए देंतान दे गुरु शुकर ने एह बचन केहा के हे देंतों तो अनू एक गल्दा पता नी लगया ओहो ए के देवते कई तरह दे यग करदे हन इस करके ओनानो देंड रात अनांद प्राप्त होंदा है तुसे भी यग करना शुरू करो ताहिए इस जाग वेच तो अड़ी जेत होएगी ए गल सुन देंताने यग शुरू करदता यग होन दी गलनों सुन के सारा देव लोग काम गया विशनु जी नुँ सब देवत्याने साधके केहा हे देंत का तक होण कुझ उपा करो देवत्यान दी गल सुन के विशनु जी ने केहा मैं होण नमसरीरत आर दाहां ते देंता दे यग वेच विगन पामांगा बहुत तरह दे विशनु जी ने इस नान कीते अनेका ब्रह्मनानू दान दिता विश्णो जी दे हिर्दे विच कमल फोलतों पैदा होए ब्रह्मा जी ने ग्यान दा संचार किता ते फिर विश्णो जी ने मन विच अकाल पुरुख दा त्यांता रेया अकाल पुर्ख जी विष्णू जी दी बेंती सुनके दियाल हो गए विष्णू जीनू अपना दास जानके ओनाने सुन्द्र बचन कहे के तू इस तरती दे जाके अरहंत देव दा रूप तार्न कर ते जाके देंतां दे राजे दा यग नास कर दे विशन देवनु जद हुकम मिलेया ता उना ने अकाल पुर्खदी वड़ियाई कीती फिर अरहंत देव बणके तर्तीते आये ते आके एक होर तरांदा ही पंत तोर्दता विशन जी एस तर्तीते आके देंतांदे गुरु बण बैठे ते गुरु बणके अपना नाम और हंत देव कहाया ओना ने बहुत तरांदे अपने मत तोर्दते ते स्रेवड़याँ दा मत पैदा कीता ते सारे संतानू सुखी करदता फिर यग करनतों देंतानू मना करदता जीव मारनतों सारानू हटादता क्योंकि जीव मारे तो बिणा यग नहीं सी हो सकदा इसलिए यग कोई नहीं सी करदा इस तरह यगादा नास हो गया क्योंकि जो जीवनों मारदा सी जगत वेच उस दी निंदा हुंदी सी जीव मारे तो बिणा यग नहीं सी हुंदा इसलिए कोई भी यग करना नहीं सी चौदा साबनानू इस तरह दा उपदेश अरहंत देवने देदता कोई राजा भी जग नहीं सी कर सकदा कुमारगे दे रस्ते सारे लोकानू लादता ते कोई भी तरमदा करम नहीं सी करदा अन तो अन जिमें पैदा हुंदा है काहतों का जिमें पैदा हुंदा है जिमें मनुख तो मनुख पैदा हुंदा है इस विच होर कोई करता नहीं है एहो ग्यान सार्यानू अरहंत ने निश्चे कराज़ता इसलई तरमदा कम कोई कारही नहीं सी सगदा एसे बिर्ती विच सार्याने अपना चित जोड लिया इस तरह होली होली दैता दी कुल कमजोर हो गई कोई भी दैत इश्चनाँ नहीं सी करदा इश्चनाँ तो बिना पवित्र हो नी सगदा पवित्र होई तो बिना कोई मंतर नी फुरदा इस करके सारे जनतर भी निस्वल हो गई सा इरहंत ने दास हजार साल राज किता सारे जगत विच एह मत पैदा करदता ते तरम दे सारे काम मिट गई इस परकार नाल ओना पस हो देता दी कोल ही खोले देवत्यां दे राजे इंदर ने अपने मान विच बड़ा चंगा मन्या के विश्णों ने होण बड़ा कम कीता है अनाद वद गया है ते शौक मिट गया इसलिए सारे कारकर विच खुशियां हो गईया विश्णों जी ने इस तरह दा उपदेश दे के सारे नो तरम छुडवा के आप इंदर पूरी तो उपर बैकुंठ ताम विच मुड़ गए ते ओथे जाके बिराज गए स्रावकां दे स्वामी अरहंत देवदा रूप तार के सारे देंतानू पुठे रस्थे पौंड ली इस तरह दा पंदरमा अवतार परमातमा ने तार्न कीता देंताने वैदिक तरम करने शुरू कर दते ते ओनानू वैदिक मारन तो प्रेश्ट करन ली अरहंत जैन तरमदा आद अचारज रूप विश्णुजी ने तार्ण कीता जीना ने देंतानू वैदिक मार्ग तों हटा के जैन मात ता परचार करके उस रस्ते ते चला जता अरहंत देवने संसार नू द्रव्यार्थिक त्रिके नाज अनाज दस्या है जगत दा ना ता कोई करता है ते ना कोई जीवानू दुख सुख देन वाला है अपने अपने कर्मा दे अनुसार जीव दुख सुख पोंदे हन जीवता आत्मा दा मूल सुबाब सुद्ध बुद्ध सत्चित अनाद सुरूप है केवल करम दे पढ़ दे नाल उस दा मूल सुरूप टकै जान्दा है जिस विले इस जीव दी पटकना मुक जान्दी है उस विले आत्मा परमात्मा दी उच दशानू प्राप्त हुन्दी है जैन मत स्यात वाद दे नाम नाल भी परसिद है सो इस परकार दसमें पाशा ने शिरी दसम ग्रंथ विच पंदर में अवतार और हंत देवदा जिकर कीता है अगले और वले कुझ पागां विच दास होर भी अवतारां दी साखी आप जिनों सर्वन करवाएगा ताथ तक दासनों आग्या देओ वाहिगुरु जी का खाल्सा वाहिगुरु जी की फते का वाहिब ब मकाँ झाल्सथ का ओास वाहिवरु माँ जी साखी साखी का जी साखी झाल झाल